Success Mantra. We shape future.
So hello everyone, welcome you all in today's the Hindu news analysis. आज के द हिंदू में अगेन एक बड़ा बॉम्ब फटा है। मान लो भाई साहब तीन दिन से लगातार सुप्रीम कोर्ट चल रहा था और आज होम मिनिस्ट्री से आ गई खबर, है ना। और काफी इंटरेस्टिंग है, लीगल और सीए दोनों में ही बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो। When it comes to the polity part भी ले लो ना अगर, तो फिर भी वो टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो पहले एक बार एक ओवरव्यू देखते हैं, उसके बाद फिर अपन इसको आगे कवर करेंगे, ठीक है। चलिए, तो Kuki Chin refugees from Bangladesh push back from Mizoram says MP. And honestly speaking ये जो टॉपिक है ना कुकी चिन, उस पर मैंने पर्सनली बहुत तगड़ा रिसर्च दिया है, ताकि एक होता है ना कि एग्जाम के लिए कुकी चिन तो चलो बताने को बताया जा सकता था, बट इससे रिलेटेड बहुत टॉपिक्स हैं और ये टॉपिक आपको लीगल प्लस सीए दोनों का एक बहुत ही अच्छा वेटेज रखता है। सेकंड टॉपिक है हमारे पास, ये एग्रीकल्चर बहुत हो रहा है और एग्रीकल्चर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Coffee farmers in Kerala Marayur reap benefits from the organic farming. तो सर इसमें क्या मतलब है, एक तो देखो डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा और एक क्वेश्चन बनेगा घुमा के, that is regarding the coffee, तो इसको भी देखेंगे। Prasar Bharati mulls own OTT platform, OTT platform है, ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स, तो इस पे भी परासर भारती का भी रिलेटेड है, तो उसको देखेंगे। Indian women peace keepers in Sudan conflict zone, इस पे तो भाई साहब मोदी जी ने ट्वीट भी किया कल कि हमारी देश की महिलाएं इतना अच्छा कर रही हैं, यूएन पीस कीपर्स में भी उनका बहुत अच्छा योगदान है। अच्छा, यूएन पीस कीपर्स ना ये मैंने लास्ट ईयर यानी 2022 में भी करवाया था और घूम फिर के आ ही जाता है ये कहीं ना कहीं। और ये ना ब्लू हैट भी कहे जाते हैं, ब्लू हैट, क्योंकि ये नीली टोपी पहनते हैं। और देखा तो होगा ही ना, एक सीरियल आता था आई गेस की पहले डिश पे, दैट इज द नीली छतरी वाले, इस टाइप से, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको, इसका एनालिसिस आगे से कि क्या-क्या है भाई हमारे पास। तो Kuki Chin refugees from Bangladesh pushed back from Mizoram says member of parliament. Member of parliament ने कहा कि कुकी चिन रिफ्यूजीज जो कि बांग्लादेश से आए हैं उनको मिजोरम से वापस, वापस किया जा रहा है। That is the discrimination on the basis of ethnicity. Sir क्या बोल गए, क्या बोल क्या गए, है क्या ये? देखो पहले ना एक छोटा सा कहानी समझो, अगर ये बात समझ में आ जाएगी तो पूरा गेम हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। ये देखो, ये है बांग्लादेश, ठीक है, कोई डिनाई करने वाला फैक्ट नहीं है। यहाँ की प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना जी, और शेख हसीना मैडम इंडिया आई थी सितंबर में, मुझे तो डेट भी याद है, 5 सितंबर के आसपास आई थी। तो देखना शेख हसीना आई और उन्होंने स्कॉलरशिप वगैरह साइन किया, मुजीबुर रहमान स्कॉलरशिप, और फिर जो तीस्ता रिवर का ट्रीटी होना था वो नहीं हो पाया, कुशियारा का उन्होंने कर लिया, बराक रिवर। आई गेस की याद आ रहा होगा, नहीं याद आ रहा होगा तो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देख लो, एक बार फैक्ट क्लियर करते हैं फिर आगे इस पे आ जाएंगे, क्योंकि इंफॉर्मेशन के मामले में कमी नहीं करनी है, है ना। देखिए तो बांग्लादेश लिखते हैं यहाँ पर, और अभी जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे अभी इस टाइम पे वो 2022 सितंबर में हुई है, ठीक है। यानी जो भी एग्ज़ाम 2023 मार्च ऑनवर्ड्स होंगी वहां पर ये इंपॉर्टेंस होल्ड करता है। अब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं देखना है, थोड़ी-थोड़ी चीज़ें हैं। एक तो है बांग्लादेश की पीएम, ठीक है, और यहाँ की पीएम कौन है? शेख हसीना, ठीक है, यहाँ की पीएम है शेख हसीना। अच्छा ये चीज़ देखना, ये लॉन्गेस्ट सर्विंग वो बन गई थी पीएम उसी दिन जब इंडिया आई थी। इनका हुआ था भाई साहब भारत भ्रमण, ठीक है, भारत भ्रमण हुआ इनका, इसे हम कहेंगे इंडिया विजिट। अब जब ये इंडिया विजिट पे आई तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज हुआ, इन्होंने बहुत सारे एग्रीमेंट साइन किए। पहला था शेख मुजीबुर रहमान स्कॉलरशिप। शेख मुजीबुर रहमान कौन थे? इनके फादर थे, और उनको बांग्लादेश का लाइक सब कुछ बोल माना जाता है शेख मुजीबुर रहमान को। दो तीन चीज़ें और देखेंगे, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन की कमी नहीं है बॉस यहाँ पे, बस तुम लोग पढ़ते नहीं हो यार, ये बुरा लगता है, क्वेश्चंस नहीं पूछते हो। चलिए, शेख मुजीबुर रहमान तो पहला हो गया। दूसरी चीज़ है, इन्होंने एक ट्रीटी साइन की जिसे हम कहते हैं कुशियारा रिवर ट्रीटी, ठीक है, और इसी में एडिशन हो जाता है आपको बराक रिवर का, ठीक है। ये इसकी हम ज्योग्राफी देख रहे हैं अभी, ध्यान से देखना, कुशियारा रिवर ट्रीटी, और वहीं पर से आपको जुड़ता है बराक रिवर। इसका थोड़ा फॉन्ट कम करते हैं फिर मजा आएगा। हाँ, अब शेख हसीना क्या ये दो ही चीज करके गई? नहीं, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, जब इंडिया और बांग्लादेश के बीच में डिस्प्यूट्स की बात करोगे तो एक रिवर डिस्प्यूट है जिसे हम कहते हैं तीस्ता रिवर डिस्प्यूट, जो कि आज तक सॉल्व नहीं हुई है, ठीक है। और तीस्ता निकलती है कहाँ से, ये जान लो, तीस्ता निकलती है सिक्किम के सोलहमो लेक से। भाई साहब बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन हो रही है, सिक्किम के सोलहमो लेक से। टॉपिक है बांग्लादेश का रिफ्यूजी, वो याद रखना, वो भूलना मत, बट बांग्लादेश से रिलेटेड इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए ना। CLAT पूछ चुका है, AILET भी पूछ चुका है, सिम्बी है, डीयू है, तो एक अपना बेस अच्छा रखोगे तो चीज़ें आसान हो जाती हैं, है ना। तो तीस्ता है, सिक्किम है, सोलहमो लेक, इतना कुछ देख लिया। तो और भी इंफॉर्मेशन, अरे अभी है इंफॉर्मेशन। इंडिया और बांग्लादेश का बॉर्डर लेंथ, ये मुझे आप लोग बताओगे कमेंट सेक्शन में। जब कमेंट सेक्शन में money in the bank series का आंसर दे सकते हो तो ये भी दे सकते हो, बांग्लादेश और इंडिया के बीच की बॉर्डर लेंथ बताना कितनी है, है ना। चलिए अब इसमें एक चीज और ऐड करना है इसमें कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच रफली रफली 52 रिवर्स बहती हैं, फ्लो करती हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच, मतलब पास से। जैसे ना इंडिया और बांग्लादेश तो बावन नदियां यहाँ बहती हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, दैट इज द गंगा, और एक है आपको ब्रह्मपुत्र, इसको ब्रह्मा नाम देते हैं, ब्रह्मा मत समझ लेना, ब्रह्मपुत्र है, ठीक है। ब्रह्मा, पद्मा, मेघना और जमुना, ठीक है। ब्रह्मपुत्र को वहां कहा जाता है जमुना, मतलब जब वो बांग्लादेश में चली जाती है तो उसे कहते हैं जमुना, वो वाली मेघना, और उधर से आती है पद्मा, और जब ये तीनों मिलते हैं तो एक बनता है डेल्टा, जिसे हम प्यार से, जैसे आप लोग भी एक दूसरे को प्यार से नाम देते हो ना, बाबू सोना जादू टोना, तो वैसे यहाँ पर भी है डेल्टा। प्यार डेल्टा का प्यार से बोलते हैं नाम सुंदरबन डेल्टा, सुंदर नाम है तो सुंदरबन डेल्टा, है ना। तो प्यार से कोई नाम किसी को दिया जाएगा तो वो सुंदर नाम होता है, वैसे यहाँ पे सुंदरबन डेल्टा। तो ये भाई साहब बहुत तगड़ी इंफॉर्मेशन थी और सफिशिएंट थी regarding the India Bangladesh relations की बात की जाए तो। अब हम बात करेंगे इंडिया और बांग्लादेश के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स जो हो रहे हैं अभी, जो लोग वहां से आ रहे हैं उनके बारे में, यानी इमिग्रेंट्स के बारे में, इलीगल इमिग्रेंट्स के बारे में। तो इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना, लिखना की मेहनत अगर नहीं करनी है वो तो करते भी नहीं हो वैसे भी, तो स्क्रीनशॉट लो एक बार, उसके बाद फिर अपन आगे कंटिन्यू करेंगे with the India Bangladesh immigrants की जो बात हो रही है उस पर, ठीक है। चलिए ये है हमारा, ये आप पूरी चीज समझ गए। ये बांग्लादेश, अच्छा ये ना आपको इधर से आती है ब्रह्मपुत्र, इधर से ब्रह्मपुत्र आती है, इधर से गंगा आती है, इधर से तीस्ता आती है, ये आपकी मेघना वाली लाइन हो जाती है। और ये जो रीजन है इसे हम कहते हैं सुंदरबन डेल्टा, ठीक है। और यहाँ इसे सुंदरबन इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर एक ट्री मिलती है जिसे हम कहते हैं सुंदरी ट्री। बहुत इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है। ये एक छोटा सा मैप से पता नहीं कितना आपका वो हो गया। बताना कैसा लग रहा है, ये इन्फॉर्मेशन सफिशिएंट है नहीं है, सर थोड़ा कम बताया करो, कम का तो नाम ही मत लेना, क्योंकि जिस हिसाब से एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं कम से कम लेस इज मोर नहीं होता है यहाँ पे, more is more is less कह लो, वो ज़्यादा बेटर लगेगा, ठीक है। चलिए तो अब बात हो रही है सर रिफ्यूजी की बात हो रही है, तो चलिए कॉन्टेक्स्ट में हम लोगों ने देख लिया, एक ओवरव्यू मारा पूरा इंडिया और बांग्लादेश का। अब बात हो रही है Kuki-chin, ये ध्यान रखना ये नाम, और चिटागोंग हिल्स के बारे में भी देखेंगे। देखो ये है बांग्लादेश का रीजन, ये वो रीजन है जिसे हम कहते हैं चिटागोंग रीजन।
चिटागोंग एक रेंज है माउंटेन्स का, ठीक है, एक रेंज ऑफ माउंटेन्स है, और वो बांग्लादेश के किस पार्ट में है? साउथ ईस्टर्न पार्ट में, है ना। अगर बांग्लादेश को देखो तो north, south, east, west, eastern part में है, और वो पूरा ऊपर तक फैलता है आपको यहाँ तक, तो नॉर्थ ईस्ट भी कोई कोई बोल देते हैं बांग्लादेश का। तो चिटागोंग पार्ट जो है वहाँ से ये एक एथनिक कम्युनिटी है जिसे हम कहते हैं कुकी चिन, वो मिजोरम आ रहे हैं। उन-, उनकी जो पॉपुलेशन है वो मिजोरम में बाय द डे बढ़ती जा रही है। तो मिजोरम गवर्नमेंट ने क्या किया, उनको पुश बैक किया, भाई नहीं रख सकते हम तुम्हें, जाओ यहाँ से प्लीज, है ना। कि कोई आता है लाइफ में तो बोलते हो ना जाओ अब मन नहीं है, तो वही चीज है। बट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने ये इशू उठाया इस पॉइंट पे कि 1960 में, ध्यान देना इस कहानी को और डिटेल में देखेंगे, 1960 में चकमा, चकमा बौद्ध होते हैं, बुद्धिज्म, तो चकमा, चकमा कम्युनिटी के लोग आए थे जब, तो आपने उनको एक्सेप्ट कर लिया, इनको क्यों पुश बैक कर रहे हो? It is a discrimination on the basis of ethnicity, ठीक है, एथनिसिटी के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन है। तो फिर चलिए वो तो बात की बात है। अब हमारा काम क्या है, कुकी चिन कम्युनिटीज को देखना और क्या इनसे रिलेटेड टर्म्स हैं, क्या चिटागोंग रेंज है। आई होप कि एक पूरी ओवरव्यू बहुत कायदे से समझ में आ गई होगी। इसमें हम पॉलिटिकल एंगल भी देखेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन का क्या प्रोविजन है और इंटरनेशनल लॉ कैसे कैसे काम करता है इसमें, इन सब चीजों पे हम देखेंगे। और कोकी, कुकी चिन जो है वो क्रिश्चियन कम्युनिटी होती है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा, इस पे आएँगे अभी बाद में, ये चकमा वाला ग्रा-, डायग्राम है और ये है Chittagong hill tracts in Bangladesh, ये इसी के बारे में बात हो रही थी चिटागोंग। तो चिटागोंग देख लो, more than 200 members of Kuki Chin community from the Chittagong Hill Tracts of Bangladesh have arrived in Lawngtlai district of Mizoram. अच्छा, ये देखो कि चीज, जिसने मैप अच्छे से देखा होगा उसको क्लियर हो गया होगा ये चीज। मिजोरम है ना, यहाँ से बांग्लादेश और यहाँ से जाएँगे तो लवंग तलाई डिस्ट्रिक्ट ऑफ मिजोरम में ये लोग गए हैं, ठीक है। और ये कुकी चिन वाले जो किस ट्रैक से बिलोंग करते हैं, Chittagong hill tracts in Bangladesh. अब ये मिजोरम में इलीगली आए हैं, they are not tourist, they are immigrants, that too illegal. Illegal का मतलब सरकार के परमिशन के बिना अंदर घुसे हैं, जबरदस्ती घुसे हैं, ठीक है। और fighting between the army of the neighbouring country and ethnic armed groups. Ethnic armed group कौन सा सर? देखो यहाँ पर कौन है, कुकी चिन है ना।
कुकी चिन, इनका जो आर्म्ड ग्रुप है उसका नाम है Kuki Chin National Front, KCNF। The Hindu पढ़ना, इसमें लिखा है साफ साफ KCNF, Kuki Chin National Front, और आर्मी के बीच में जो टसल हुआ उसमें ये लोग अंदर चले आए। ठीक है, ये चीजें क्लियर होंगी यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। As another round of refugee crisis brews in the Mizoram-Bangladesh border, several members of Kuki-Chin community were pushed back by the border security force on Friday, according to K. Vanlalvena, a Rajya Sabha member from Mizoram. यही है वो जिन्होंने कहा कि पहले तो आपने उनको चकमा को तो एंटर करने दिया 1960 में, इनको क्यों वापस कर रहे हो? ये तो एथनिसिटी के ग्राउंड पे डिस्क्रिमिनेशन हुआ, उनको अलाउ कर रहे हो, उनको अलाउ नहीं कर रहे हो। ये ग्राउंड था इनका उठाने का। तो आई होप कि यहाँ तक चीजें क्लियर होंगी ज्यादातर। अच्छा, कुकी चिन क्या, कौन सी कम्युनिटी? क्रिश्चियन कम्युनिटी है जो बांग्लादेश से आती है और एंसेस्टर है उनके मिजो पीपल, मतलब मिजोरम से उनका एंसेस्ट्री है, तो वो एंटर करना चाह रहे हैं, जिसको पुशबैक किया गया। और उनकी कम्युनिटी, उनकी जो एथनिक आर्मी है जिसका नाम है कुकी चिन नेशनल फ्रंट। ठीक है, यहाँ तक चीजें क्लियर होंगी। आगे बढ़ते हैं। बांग्लादेश के रैपिड एक्शन बटालियन ने भी इस पे एक्शन लिया। भाई साहब मिजोरम, ये सब फैक्ट्स हैं, आप चाहो तो इसको इग्नोर कर सकते हो, चलेगा। अब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का क्या पोजीशन है इन कुकी चिन कम्युनिटी के एंटर? तो फॉरेन नेशनल्स जो कि एंटर करते हैं विदाउट लेजिटिमेट ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स, वो अनलॉफुल माइग्रेंट्स या फिर इलीगल माइग्रेंट्स उन्हें कहा जाता है। ठीक है, इसीलिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने उन्हें एक नाम दिया है ऑफिशियली डिस्प्लेस्ड पर्सन्स, ये याद रखना। ठीक है, देवर अभी इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है ना कि recently a community from Bangladesh has been regarded as the officially displaced person by Ministry of Home Affairs, name the community. तो उस कम्युनिटी का क्या नाम होगा? मी, अ, कुकी चिन कम्युनिटी। ठीक है, और उनकी एथनिक आर्मी का क्या नाम है? कुकी चिन नेशनल फ्रंट। ठीक है, they were granted entry into India by humanitarian reasons, मानवता के ग्राउंड पे उनको एंट्री मिल गई। ठीक है, ये याद रखना, ये पॉइंट ह्यूमैनिटेरियन रीजंस, ये स्टिक रहना इस पे भी, थोड़ी देर हम वापस इसी पे आएँगे। ठीक है, ये टॉपिक लंबा है, that's why I am taking time, और प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना ये समझ में आया नहीं आया, क्योंकि हेडलाइन पढ़ के तो कुछ नहीं आया होगा। अब चीजें क्लियर हो रही होंगी आई गेस। अच्छा, ये दो रीजंस और है जहाँ से कनेक्टेड है, और चकमा के बारे में नाम भी बताया गया लेकिन हजोंग्स को कहीं जिक्र नहीं किया गया, तो वो करना चाहिए था, चकमाज एंड हजोंग्स। अच्छा देखना, इस पे एडिटोरियल आएगा मंडे ट्यूसडे वेंसडे कभी ना पहुंचेगा एडिटोरियल, तो तैयार रहना। Chakmas and Hajongs were originally the residents of Chittagong hill tracts. इस हिल ट्रैक्ट पे भी करेंगे काम। तंबाकू का यहाँ पे सबसे ज्यादा और एनवायरमेंटल इंपैक्ट भी उससे हो रहा है।
Erstwhile Pakistan, East Pakistan, sir ये कहां से आ गया? देखो जब हम ये पढ़ रहे थे बांग्लादेश, दैट्स व्हाई मैंने ऐसे इरेज नहीं किया कि रीजन होता है हर चीज का भाई साहब। बांग्लादेश अपना इंडिपेंडेंस कब मनाता है? 16 दिसंबर 1972, जिस दिन ईस्ट पाकिस्तान ने सरेंडर किया था। ठीक है, देखो इस तरीके से था, एक रफ समझो, ये इंडिया मान लेते हैं, यहां पर है आपको पाकिस्तान और यहां पर था ईस्ट पाकिस्तान। ये पोजीशन है 1972 1947 के बीच की। ठीक है, अब जब आफ्टर इंडिपेंडेंस क्या हुआ, ये 1972 में बहुत ज़्यादा एट्रोसिटीज की गई पाकिस्तान आर्मीज के थ्रू, लोगों ने विद्रोह किया, इंडिया ने सपोर्ट किया क्योंकि इंडिया नेबर था और सपोर्ट करना बनता है on the basis of humanitarian reasons, तो उन्होंने इसको लिबरेट कराया। फाइनली ईस्ट पाकिस्तान खत्म हुआ और बना बांग्लादेश, और India was the first country to recognise Bangladesh as a nation. ठीक है, इंदिरा गांधी थी उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर इंडिया की, और उन्होंने रेडियो पे अनाउंस किया था, सुन लेना आज भी यूट्यूब पे उनकी रेडियो अनाउंसमेंट है कि बांग्लादेश ईस्ट पाकिस्तान से बांग्लादेश को आज़ाद कर दिया गया है और यहाँ हमारी आर्मी वहाँ से आ भी चुकी है। तो हम लोग वहाँ रहे नहीं थे, गए, काम किया, वापस लौट गए। जस्ट सर्जिकल स्ट्राइक नहीं था भाई साहब, ठीक है, सर्जिकल स्ट्राइक मत सोच लेना, तुम्हारा आदत है अंड बंड सब एग्जाम्पल सोच लेते हो, कुछ भी अबंड एग्जाम्पल्स। ठीक है, चलिए यहाँ तक क्लियर होगा। ये बांग्लादेश का एक अच्छा पॉइंट देख लिया हम लोगों ने, पॉलिटिकल हिस्ट्री भी देख ली, और एक जो माइग्रेंट्स, इलीगल माइग्रेंट्स में जो, जो अभी इशू चल रहा है उसको क्लियर किया। अच्छा, ये चक, चकमाज एंड हजोंग्स बच रहा है ना, ये खत्म करना है। तो चकमाज और हजोंग्स जो आए थे ये का कैसे आ रहे हैं, क्योंकि इनकी एथनिसिटी है मिजोरम में, तो ये आ रहे हैं अंदर। ठीक है, और क्रिश्चियन भी है, रिलीजन देखना, ये रिलीजन बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in the case of migration. ठीक है, और बांग्लादेश दो मतलब ठीक है कंट्री अच्छी है, बट क्रिश्चियंस को तो एट्रोसिटीज हो रहे होंगे उस पर्टिकुलर एरिया में, तो वो पुश बैक कर रहे हैं कि भाई मिजोरम चले जाए, इंडिया में वैसे भी अच्छी अपॉर्चुनिटीज हैं तो हेल्प हो जाएगी। अब एक डैम था कपाती डैम, कपाती डैम के कारण बहुत सारे लोगों को डिसलोकेट किया गया 1960 में। जैसे कुछ दिन पहले, कुछ दिन पहले क्या आज की बात है, शाम वाली वीडियो देखी होगी आपने, कल अपलोड नहीं हुआ था for the X Y Z reasons. तो हल्द्वानी में, हल्द्वानी में जो सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिया राइट टू शेल्टर, वैसे ही इनको यहाँ से हटाया गया। और ये डैम जो है कपाती डैम, ये है कर्नाफुली रिवर पे, 1960 में इनको वहां से हटाया गया था और वो आके चले आए थे इंडिया। ठीक है, अब वो उसी हिल से है, वो हिल्स ही इंडिया के बॉर्डर से कनेक्ट करता है।
तो चकमास जो है वो कौन है? बुद्धिस्ट है, मैंने बताया था स्टार्टिंग में, ये बौद्ध है। और हजोंग्स जो है वो हिंदूज हैं, ठीक है। Also faced religious persecution in East Pakistan, now Bangladesh. Chakmas and Hajongs entered India through the then Lu, Lushai Hills district of Assam, now Mizoram. उस टाइम पे असम में था, अब मिजोरम में है लुशाई हिल्स डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, वो उसके थ्रू एंटर किए थे। नेक्स्ट देखते हैं, असम में चकमा पीपल को शेड्यूल्ड ट्राइब का स्टेटस प्राप्त है, ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट चीज है। और हजोंग्स को असम और मेघालय में शेड्यूल्ड ट्राइब्स का स्टेटस प्राप्त है। Hajongs are the fourth largest ethnicity in the Meghalaya, ये भी याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है ये सब चीजें। एट प्रेजेंट इनके पास सिटीजनशिप नहीं है और दो सुप्रीम कोर्ट के बहुत लैंडमार्क जजमेंट्स हैं, I will tell the name of that very particular judgments, उसके बाद भी नहीं हुआ था, ठीक है। इनको ट्रेडिंग राइट दिए गए थे लेकिन छीन लिए गए थे। अब एपेक्स कोर्ट ने 1990, देखो यहाँ से देख लो, इससे अच्छा बेटर रहेगा, ये ज्यादा बेटर है। 1995 रख लो या 96 रख लो, 95 96 में सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट था NHRC National Human Rights Commission versus State of Arunachal, इसके जजमेंट में भी कहा था इनको सिटीजनशिप दो। और committee of CR of CAP and others versus State of Arunachal, ये 2015 की जजमेंट है, इसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने सेम बात कही, बट इसको इंप्लीमेंट नहीं किया गया। अच्छा आप देखना धीरे धीरे हम कैसे लॉ के तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट का देख लिया हम लोगों ने। Laws related to citizenship in India, article 5 to article 11 of जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो बात करता है सिटीजनशिप के राइट्स के बारे में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट था थोड़ा यहाँ पे, ये देख लेना, पार्ट फाइव, आर्टिकल 5 टू 11 है, पार्ट 2 है, कितने तरह के सिटीजनशिप्स होते हैं, जैसे right, citizenship by birth, citizenship by naturalisation, by descent, तो ये सब चीज़ें हैं, ये याद रखना, ये DU-LLB में वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है और लीगल के पार्ट से when it comes to the CLAT और MH-CET ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। Position of refugee in India, India में कोई लॉ नहीं है एक्सप्लिसिटली रिफ्यूजी के लिए, और ये गवर्न होता है refugee asylums in the Foreigners Act 1946, Foreigners Act है 1946, उससे ही रिफ्यूजी और असाइलम डील किया जाता है, तो यानी लॉ की जरूरत है। इंटरनेशनल कन्वेंशन, तो सर इंटरनेशनल के दो कन्वेंशन है, एक यूएन रिफ्यूजी कन्वेंशन ऑफ 1951 है और एक प्रोटोकॉल है, और इंडिया दोनों का ही मेंबर नहीं है, इंडिया इसका मेंबर नहीं है, और यूनाइटेड नेशंस ये मल्टीलैटरल ट्रीटी है, बहुत कंट्री ने साइन कर रखा है लेकिन इंडिया ने साइन नहीं किया है। 1967 का प्रोटोकॉल है और इंडिया ने इसको भी साइन नहीं किया कभी। सर इंडिया ने क्यों साइन नहीं किया? क्या इंडिया ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड, जो ह्यूमैनिटेरियन थोड़ी देर पहले बात की थी हम लोगों ने, क्या उसको फॉलो नहीं करता है? अरे देखो, अगर आप इंडिया का मैप ड्रॉ करो तो ये एक थोड़ा सा अपना इमेजिनरी पावर यूज करना, यहाँ पर है आपको बांग्लादेश है ना, इधर कहीं पे बर्मा है, यहाँ कहीं पे भूटान है, ऊपर चाइना है, ये नेपाल है, यहाँ पाकिस्तान है और यहाँ श्रीलंका है। ये सारी कंट्रीज जो भी हैं इन सब में प्रोसिक्यूशन होते रहता है। तिब्बत भी है, रिलीजियस प्रोसिक्यूशन होते रहता है या किस वाई एक्स वाई रीजन से पॉलिटिकल इकोनॉमिकल इम्बैलेंस होता है, कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, उसके वजह से होते रहता है। तो अगर हमने एक्सेप्ट कर लिया, वो कन्वेंशन पे साइन कर दिया, तो हमें ना चाहते हुए भी उनको आने देना पड़ेगा, हम पुश बैक नहीं कर सकते, सारे लॉज फॉलो करने पड़ेंगे। और सोच रहे हो कितने ज़्यादा तादाद में लोग यहाँ से आएँगे। अच्छा सर ये इंडिया ही क्यों आ रहे हैं? क्योंकि इंडिया में बेटर अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक है। अब इससे क्या होगा, हमारी इकोनॉमी त्रस्त हो जाएगी भाई साहब, इसीलिए तो वन ऑफ द रीज़न हो सकता है ये लेटर। अब एम ई ए के ऊपर है वो। अब चिटागोंग हिल ट्रैक्ट्स क्या है देख लो भाई, चिटागोंग हिल ट्रैक्ट्स ये रहा चिटागोंग हिल ट्रैक्ट्स, ये बेसिकली है। अब चिटागोंग हिल ट्रैक्ट्स में इसमें और क्या-क्या है, तो बांग्लादेश लार्जेस्ट, अब चिटागोंग हिल ट्रैक्ट पे ना टोबैको, तंबाकू उगाई जाती है। Bangladesh largest tobacco consuming countries में से आता है और इसका रेंज है चिटागोंग हिल, कुश्तिया और रंगपुर, ये तीन जगह है जहाँ पे टोबैको उगाया जाता है। Coffee farmers in Kerala Marayur, Marayur leap benefits from the organic farming. जो कॉफ़ी फार्मिंग होती है केरला में, तो कॉफ़ी फार्मिंग से भी रिलेटेड चीज़ें देखेंगे, तो इससे रिलेटेड है इसमें कि ऑर्गेनिक फार्मिंग से कैसे उनको बेनिफिट हुआ है, ठीक है। तो ट्रेडिशनल कॉफ़ी इनको पचास रुपये मिले हैं पर ईयर। कॉफ़ी कल्टीवेशन के बारे में बात करें तो सेकेंड मोस्ट बेवरेज है इंडिया के। सबसे पहले चाय ही पीते हो, those who are not the tea persons they are the coffee person. पता नहीं कैसे कोई टी पर्सन नहीं हो सकता है ना। बताना है कमेंट सेक्शन में यार कि कौन सा तुम लोग टी पर्सन हो या कॉफ़ी हो। तुम्ही लोगों ने आबादी पर बढ़ा रखी है कॉफ़ी पीने वालों की, नहीं स्टारबक्स और पता नहीं कितने हैं, C C D, Sardar Bakhsh. Indigenous to Abyssinian plateau, Ethiopia से ये है coffee. India by Baba Budan hills in seventeen century from Arabia and Baba Budan hills of Karnataka. British planters establish the coffee estates near Chikmagalur Karnataka 1826। ये कॉफी फ्रेंडली है। नीलगिरी और वायनवाड, ये शिवोरियस इन 1830, ये वायनवाड तो वैसे भी कांग्रेस का सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है इसमें। रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी कौन है? कॉफी बोर्ड ऑफ इंडिया, जो कि कॉफी एक्ट 7 ऑफ 1942 से स्टैब्लिश हुआ था। स्टेट्स, अच्छा ये स्टेट ना आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में लगे हुए हैं, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु और आं-, आंध्र प्रदेश, ये याद रखना, कर्नाटक, केरला, तमिल और आंध्र। तो पूछे अगर लार्जेस्ट कॉफी प्रोड्यूसिंग तो कर्नाटका है, वो डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा हुआ है। Now the third analysis is Prasar Bharati mules own OTT over the top platform. अच्छा इनका जो अपना ये ओटीटी जो कर रहे हैं, ये had approved the broadcast infrastructure network development scheme of इतना करोड़ फॉर द ओटी टू, और ये परासर 22 regional channels will become the HD programme production capable. याद रखना, बस वन लाइनर क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। Indian women peacekeepers in Sudan conflict India, in Sudan conflict peace. देखो सबसे पहले तो ये जानो कि ये पीस कीपर्स होते क्या हैं।
इसको इधर सीखते हैं, आ जाओ। पीस कीपर्स, इसे हम कहते हैं यूनाइटेड नेशंस पीस कीपर्स। बना था 1945 में। इसके हेड का नाम बता देना हमको। 1945 में बना था यूएन पीस कीपर्स और 2007 में इंडियन विमेन इसकी मेंबर बनी थी। पीस कीपर्स होता क्या है सर? अगर मान लो किसी ए कंट्री में और B country, C country, D, ये कंट्री ले लेते हैं हम चार, ठीक है, ये कोई कंट्री है, इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, तो यूनाइटेड नेशंस क्या करेगा, यहाँ पर अपना आर्मी भेजेगा। सर यूएन की आर्मी भी होती है? नहीं, यूएन की आर्मी नहीं होती। ये कंट्री जो है वो यूएन से टाई अप करेगा, ये यूएन टाई अप करेगा इनसे, फिर इनके लोग यहाँ जाएँगे, ठीक है, और वहाँ पे पीस कीप करेंगे। पीस कीपर्स इसलिए बोला जाता है। और ये ना ब्लू हैट पहनते हैं, इसलिए इनको हम ब्लू हैट्स भी बोलते हैं, इसलिए मैंने ब्लू हैट से लिखा भी है, देख लेना, ठीक है। और विमेन में इंडिया सबसे बड़ा और योगदान चल रहा है इंडिया का, और अभी सूडान में ये लोग गए थे, ठीक है। देखते हैं इसमें आगे क्या क्या है हमारे लिए। तो the Indian Army has deployed largest ever contingent of women soldiers UN peacekeeping operation to volatile oil rich Abyei region of Africa. Africa के अबाई रीजन में है और वो ऑयल रिच है। अच्छा एक बात और कि जिस कंट्री ने यूएन का कोई कंट्रोल नहीं होता है इस पर, ठीक है, यूएन की कोई सॉवरेनिटी नहीं होती है। Abyei region is situated between the northern southern Sudan and it's hotly contested both. ये देख लो यार, यहाँ दिखाइए क्यों वहाँ से स्टैट्स देखना है। साउथ सुडान, सुडान और अबाई रीजन, जूबा और खरा खार्तूम है, ठीक है। सिंस 1948 यूएनपीज ये इन्होंने हेल्प किया है, बहुत सारे ये एग्जांपल्स हैं इनके जिन्होंने हाइती में, कोसोवो में, गुआटेमाला में, एल सल्वाडोर, कंबोडिया सब जगह गए हैं। और overall UN peace keepers forces को इन्होंने नोबेल प्राइज भी मिला है 1988 में। India largest single unit UN peace keepers है फर्स्ट 2007 में बताया ही था अभी just UNMIL. Now topic what not to be missed by the crisis international political parties are not like companies, तो इन दोनों को पढ़ लेना अच्छे से। बट जो आपका इशू आया है रिफ्यूजी वाला, उसको अच्छे से देख लो प्लीज, वो हेल्प करेगा लीगल में कहीं ना कहीं और सीए में भी। नाउ द क्वेश्चन टाइम, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, है ना। Which one of the following groups of plant was domesticated in the new world and introduced into the old world. पिछले टाइम पे इंट्रोड्यूस की गई थी, आज हम यूज करते हैं, और ये one of the toughest exam का क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किया था यहाँ पे। इन इंडिया द डेसिनल, ये तो परसों आया है न्यूज में, पहले पेपर में तो बताने की जरूरत नहीं है। Which governor recently subjected to writ owing to him holding the office while serving as the chairman board of governors foundation in Pondicherry. इसको डील करेंगे आगे, इस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं आपको, और ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट से भी रिलेटेड क्वेश्चन है, तो प्लीज लिख ही देते हैं यहाँ पे। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट भी देखना इसमें।
कहीं ना कहीं कनेक्टेड है ऑफिस ऑफ प्रॉफिट। जिसको नहीं पता ऑफिस ऑफ प्रॉफिट एक बार बताना, पढ़ना उसके पहले मैं, नहीं तो टेलीग्राम करना, I will share some good links to read it out, ठीक है। Fourth, where and in which year India win its first hockey world cup. Fifth, when did television arrive in India. ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ देते हैं MH-CET, भारतीय विद्यापीठ, ये सब। तो इतना करिए। And if you have any doubt just mention in the comment section, and thank you, that's all from my side.